नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। और जैसा कि दोस्तों थोड़ा सा लेट हुआ क्योंकि शुरुआत में पार्ट वन और पार्ट टू सेवन पेपर जो था उसके लेकर के पार्ट वन और पार्ट टू का एनालाइज मैंने बहुत जल्दी कर दिया था। थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं था, इसी वजह से Part-3 के आंसर का एनालाइज मैं नहीं कर पाया और वो आपको वीडियो भी नहीं मिल पाया क्योंकि बहुत लेट हो गया और आप लोग शायद तक वेट कर रहे होंगे इसके लिए, मगर फिर भी स्वास्थ्य ठीक नहीं था, इसकी वजह से क्या हुआ कि मुझे आंसर या इसका एनालाइज करने में थोड़ी सी देरी हो गई, मगर फिर भी कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त है। और आज आप लोग के लिए Part-3 का एक एनालाइज फिर से लेकर के आया हूँ मैं, जो सेवन पेपर से रिलेटेड था CGPSC मेंस का। देखिए, मैं शुरू में भी बोला कि मैं आप लोग को इसमें परफेक्ट आंसर नहीं बता रहा हूँ कि हाँ यही आंसर लिखना चाहिए, क्लियर। मैं सिर्फ एक आंसर की मतलब एक कैसा तरीका होना चाहिए, किस प्रकार से आपको इसमें आंसर राइटिंग करनी चाहिए थी, मैं इन सब चीज़ों के बारे में आपको बता रहा हूँ, ताकि फ्यूचर में आप अगर मेंस का एग्जाम दें तो इन चीज़ों में मतलब इसमें आप किसी प्रकार की कोई गलती ना करें। इन्हीं चीज़ों को लेकर के, इन्हीं बातों को लेकर के मैं आपको पार्ट वन एंड पार्ट टू से एनालाइज किया और आज Part-3 को मैं एनालाइज कर रहा हूँ। और इसको अच्छे से समझिएगा, देखिएगा कि इसमें कैसे हमको आंसर राइटिंग करनी चाहिए, क्योंकि देखिए सिंपल सा लॉजिक है कि आपको आंसर वही लिखना है जो उसने पूछा है, सिंपल सा। और यहाँ पर जो मतलब जो क्वेश्चन में किया हुआ है, जो पूछा हुआ है क्वेश्चन में, आपको केवल उसी को ही केवल आ, सिंपल तरीके से क्या कर देना है, लिख देना है बस, और कुछ नहीं करना है। ठीक उसी चीज़ को लेकर के थर्ड पार्ट अपन स्टार्ट करते हैं। इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, कैसे इसमें आंसर राइटिंग लिखना था और कितने ज़्यादा हार्ड थे या सरल थे, किस प्रकार के क्वेश्चन थे। थर्ड पार्ट से जो क्वेश्चन पूछा है वो कुछ कुछ करंट से संबंधित था, ठीक, शिक्षा से रिलेटेड है ये, मगर फिर भी कुछ करंट से संबंधित इसमें क्या थे, क्वेश्चन थे। क्लियर। तो इसी को अपन को क्या करना है, अपन को देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट थर्ड। तो पहला तो था आपका खंड एक से था, उत्तर शब्द सीमा तीस थी और अंक दो थे। अब इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन है अपन उसको देखते हैं, ठीक है। चलिए देखो, पहला क्वेश्चन था इसमें, एक प्राथमिक विद्यालय में क्या क्या बुनियादी सुविधाएं होनी चाहिए। तो देखो प्राथमिक विद्यालय से संबंधित है ये, ठीक, प्राइमरी एजुकेशन से संबंधित है। तो प्राइमरी एजुकेशन में पहले तो ये याद रखो कि इसमें किस एज के, किस वर्ष, किस उम्र के बच्चे जाते हैं। अब उस उम्र के बच्चों को किन किन बातों की जरूरत पड़ती है। जैसे प्राथमिक स्कूल मतलब जो है इसमें कहा गया है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को कम से कम प्राथमिक स्तर की शिक्षा क्या देना है, मुफ्त देना है। तो छः से चौदह वर्ष का जो बच्चा अगर मतलब अगर ओवरऑल अपन देखें तो प्राथमिक स्कूल किसको बोलते हैं, जो कक्षा एक से कक्षा पाँच तक होती है, क्लास वन से फाइव। मगर सीजी में क्या किया गया है कि क्लास वन से एट तक का जो बच्चा है उसको प्राइमरी एजुकेशन के अंतर्गत रखा गया है। अब क्लास वन से क्लास एट तक के स्टूडेंट को किन किन बुनियादों की या किन किन सुविधाओं की जरूरत पड़ती है या उस स्कूल में क्या क्या सुविधाएं होनी चाहिए, ये अपनी खुद की सोच की बात है।
है ना। ये चीजें आपको एक तरीके से जो पहला क्वेश्चन है ये आपकी खुद विचार, आपकी सोच पर निर्भर करता है कि आप उस क्वेश्चन में क्या-क्या आंसर लिखेंगे, जिसमें ये पूछा गया है कि एक प्राथमिक स्कूल में जो बुनियादी सुविधाएं होनी चाहिए वो क्या-क्या होनी चाहिए। तो सामान्यतः है कि यहाँ पर किस प्रकार से आप लिखेंगे, ठीक। तो प्राथमिक विद्यालय में क्या-क्या बुनियादी, बुनियादी सुविधाएं होनी चाहिए, तो इसमें आप क्या लिख सकते हैं कि इस स्कूल क्या हो, एक तो ये है कि प्राथमिक स्तर के बच्चे हैं जिसकी उम्र क्या है, कम ही होती है सामान्यतः, ठीक है, और खासकर गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए होती है। तो पहले तो ये है कि प्राथमिक स्कूल में एक शौचालय कंफर्म होना चाहिए, ठीक, ओके। दूसरा, बच्चों के शिक्षा से संबंधित सारी सुविधाएं उपलब्ध होनी चाहिए, जैसे पुस्तकालय हो या उनमें अदर एक्टिविटीज़ के लिए ग्राउंड हो, खेल कूद का मैदान हो, ठीक है ना, समय पर टीचर जाए, कक्षाओं को समय पर लिए ले, ठीक है, उन्हें जितनी जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है जो एक टीचर को जो बच्चों को चीज़ सिखा सके, ठीक। यहीं पर प्राथमिक स्कूल में ही आपका क्या आ जाएगा, मिड डे मील आ जाएगा, तो बच्चों को दोपहर में क्या मिले, समय पर भोजन मिले, पोषण आहार मिले। ये सब चीज़ें क्या है, एक बुनियादी सुविधा है जो एक शिक्षा के लिए, जो प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए क्या है, बहुत ज़रूरी है। सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये है कि उन्हें क्या हो कि उन्हें उच्च मतलब उन्हें जो शिक्षा मिले उसका स्तर इस तरीके से हो कि उन्हें केवल प्राइमरी शिक्षा तक, मतलब केवल पाँचवीं तक ही पढ़ा करके किताबों में जो दिया गया है उन्हीं चीज़ों को ही एक्सप्लेन ना हो, इसमें उन्हें उन चीज़ों को सीखने के लिए भी क्या हो, एक तरीके से शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। तो सुविधाओं में आप क्या क्या लिख सकते हो कि वहाँ पर स्कूल का मतलब पास स्कूल, मतलब ये बोल सकते हैं कि शौचालय होना चाहिए, स्कूल की दूरी गांव से गांव में है तो ठीक है, शहर में तो ठीक है, दूर हो, कम कम होनी चाहिए, बच्चों को सारी किताबें उपलब्ध होनी चाहिए, सारी शिक्षा से संबंधित जो जो सुविधाएं, जो जो सामग्री की जरूरत पड़ती है सारी सुविधाएं होनी चाहिए। अगर मध्याह्न भोजन है तो समय पर मध्याह्न भोजन मिलना चाहिए। इन सारी चीज़ों की क्या है यहाँ पर जरूरत पड़ती है। तो ये आपकी खुद की सोच पर निर्भर करता है कि आप यहाँ पर क्या करोगे खुद से आंसर, क्योंकि ये चीज़ आपको कोई रटवाएगा नहीं और आप इसको रट करके लिख भी नहीं सकते। क्वेश्चन पहला ही क्वेश्चन ऐसा है कि जो आपके विचारों को पूछ रहा है वो, कि आपकी नज़र में प्राथमिक शिक्षा के लिए या प्राथमिक स्कूल में क्या-क्या सुविधाएं होनी चाहिए। तो आपके अपने विचारों को यहाँ पर क्या करना था, एक्सप्लेन करना था, और यहीं से आपका एक अच्छा और आपकी खुद की सोच के बारे में भी पता चल जाता है कि आप एक प्राइमरी स्कूल के लिए क्या सोचते हैं, या आप अगर प्राइमरी स्कूल के टीचर हैं या आप कहीं पर देखे हैं तो उनमें किन-किन सुविधाओं की कमी है और आप किन-किन सुविधाओं को शामिल करना चाहते हैं। तो इन चीज़ों को यहाँ पर क्या करना था, आपको मेंशन करना था। सिर्फ सिंपल सा था ये, ओके। यहाँ पर अपने खुद के थॉट को, अपने विचार को यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना था। क्लियर। चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। ज़्यादा हार्ड नहीं थी इसमें क्वेश्चन।
दूसरा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षा प्रशिक्षण और अनुसंधान केंद्र का क्या उद्देश्य है? मतलब आपको यहाँ पर क्या बताना है, उद्देश्य बताना है। किसका? N I T T triple T R की, राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षक प्रशिक्षण अनुसंधान। तो सिंपल सा बात है, जो तकनीकी शिक्षा से संबंधित शिक्षक हैं, ठीक, उनके लिए ये शुरू किया गया। और जो टेक्नोलॉजी की शिक्षा प्रदान करते हैं उनके लिए क्या था, ये प्रारंभ था, जिसमें इन शिक्षकों को तकनीकी शिक्षा को पढ़ाने के लिए प्रशिक्षण देना, नई नई तकनीकों को कैसे कैसे यूज़ करना है, उन शिक्षकों के लिए था, ये टीचर्स के लिए ये शुरू किया गया था। और टीचरों के प्रशिक्षण से संबंधित क्या था, ये कार्यक्रम था, जिसके तहत उन्हें क्या देना था, तकनीकी शिक्षा का प्रशिक्षण देना था। तो तकनीकी शिक्षा के प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से इसकी क्या की गई थी, शुरुआत की गई थी। इतना आपको यहाँ पर मेंशन करना था, बस सिर्फ उद्देश्य लिखना था यहाँ पर, क्या है, क्यों है, ठीक है, कब बना, ये सारी चीजों को यहाँ पर मेंशन नहीं करना था, केवल उसका उद्देश्य आपको क्या करना था, लिखना था, ठीक है, बस इतना ही करते तो यहाँ पर आपका क्या हो जाता, आंसर। ये थर्ड पार्ट का ना जो आंसर मैं एनालाइज कर रहा हूँ, मैं इसमें केवल एक एक कीवर्ड बस बता रहा हूँ, ठीक, सिर्फ एक कीवर्ड कि आपने उस, और आपको देखना बस ये है कि आप उस कीवर्ड को अपने आंसर में मेंशन किए हैं कि नहीं किए हैं। इसलिए मैं केवल यहाँ पर जैसे पार्ट वन और पार्ट टू का जो पूरी तरीके से लिख, थोड़ा सा लिख रहा था और थोड़ा सा एक चीज़ों को बहुत डिटेल में डिस्क्राइब कर रहा था, वो यहाँ पर नहीं, क्योंकि इसके क्वेश्चन जो है Part-3 के, ये पूरा आपकी सोच और आपके विचार से रिलेटेड क्वेश्चन है। हाँ, एक दो क्वेश्चनों को छोड़ करके, सिर्फ एक दो क्वेश्चन को छोड़ करके जो करंट लेवल से हैं, जो योजनाओं से रिलेटेड है, उसको तो आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा और उसके लिए मैं आपको बताऊंगा ही, मगर बाकी इस पार्ट में जितने क्वेश्चन आए हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ आपके अपने विचारों को ही उसमें क्या करना था, आपको मेंशन करना था। क्लियर? ठीक, जैसे ये वाला क्वेश्चन है तो ये तो आपको अपने विचार नहीं डाल सकते, ये तो आपको बताना है, क्योंकि जब आप इसको स्टडी किए होगे तभी इसके उद्देश्य को क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। तो यहाँ पर क्या बताना था, इसका उद्देश्य बताना था, और उद्देश्य ये था कि प्रशिक्षण प्रदान करना जो तकनीकी शिक्षा से संबंधित टीचर हैं उनको, बस इतने में आपका आंसर परफेक्ट हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव संसाधन विकास हेतु शिक्षा किस प्रकार सहायक है? तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि मानवों के, व्यक्तियों के विकास में शिक्षा क्या योगदान प्रदान करती है। तो सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सा लॉजिक ये है कि मानव के विकास में शिक्षा सर्वोत्तम है, क्योंकि कोई भी देश तभी विकसित हो सकता है, तभी वो आगे बढ़ सकता है जब वहाँ के नागरिक या वहाँ के रहने वाले निवासी शिक्षित हो। क्योंकि शिक्षित होंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे, वो होता है ना, पढ़ेंगे लिखेंगे बनेंगे नवाब वाला जो कहावत है, तो यहीं पर वो यूज कि जब तक शिक्षा में, शिक्षा को जीवन में शामिल नहीं करोगे तब तक मानव का विकास नहीं होगा या मानव जाति का भी कल्याण नहीं होगा। तो ये सिंपल सी बात है कि यहाँ पर आपकी ही अपने विचारों को यहाँ पर डालना था कि शिक्षा आपके जीवन में क्या परिवर्तन लाई है। क्योंकि हाँ, अगर हमसे पूछ रहा है मानव विकास बोले, मतलब मानव में तो हम भी आ गए ना, तो शिक्षा हमारे जीवन में क्या परिवर्तन लाती है, कैसे हम अपने जीवन को आगे बढ़ा रहे हैं और कितना महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करती है शिक्षा, इन सब चीजों को आपको यहाँ पर मेंशन करना था। याद रखो, बार बार रिपीट कर रहा हूं कि ये जो पार्ट है इसमें अधिकतम क्वेश्चन में सिर्फ आंसर आपके अपने विचार हैं, आपके अपने विचारों को इसमें लिखना है, कोई कॉपी में या बुक में लिखा हुआ आंसर को टाइप नहीं कर देना है। Part-3 यही है कि आपके अपने विचारों को इसमें मेंशन करना है। क्लियर? ठीक। तो शिक्षा पूछा तो शिक्षा मेरे जीवन में क्या बदलाव लाएगा, तो मैं उसको लेकर के यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। हमारे मतलब मैं अपना नाम नहीं लिखूंगा, मगर हमारे जीवन में या मानव विकास में शिक्षा का क्या योगदान है इसको मैं खुद मेंशन करूंगा। ये कोई मेरे को पढ़ाएगा नहीं, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि शिक्षा में क्या क्या परिवर्तन हुआ है मानव जीवन से या मेरे जीवन में क्या परिवर्तन हुआ है, तो मैं उन्हीं सब कुछ चीजों को यहाँ पर मेंशन करूंगा। तो आपको भी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अपने या आपके जीवन में या मानव जाति में क्या परिवर्तन लाया है शिक्षा, इसके बारे में यहाँ पर आंसर को लिखना था बस, और इससे ज्यादा यहाँ पर कुछ नहीं करना था आपको। क्लियर? सिंपल सा बात है। उसके बाद दीक्षा, हाँ ये एक करंट का टॉपिक है, क्लियर, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण था कि केंद्र सरकार के द्वारा शुरू किया गया ये एक योजना थी जिसमें क्या करना था, जिसमें जो <clears throat> तकनीकी शिक्षा के जो टीचर हैं, ठीक है ना, उनको क्या करना था, प्रशिक्षण करना था। किसमें, दीक्षा वाले में। तो दीक्षा में क्या करना था कि शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए ये क्या किया गया था, पोर्टल प्लेटफॉर्म शुरू किया गया था। किसके लिए, टीचर के प्रशिक्षण के लिए, ऑनलाइन प्रशिक्षण करने के लिए ये पोर्टल को शुरू किया गया था। और इसमें जो क्वेश्चन पूछा है वो सिर्फ यही पूछा है कि दीक्षा प्लेटफॉर्म से क्या आशय है। तो यहाँ पर किसके लिए था ये, टीचर के लिए था, ये टीचरों के प्रशिक्षण से रिलेटेड था ये दीक्षा पोर्टल, जिसको शुरू किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा। यहीं पर सिर्फ और सिर्फ वो क्यों शुरू किया गया था, सिर्फ यहाँ पर यही रीजन यहाँ पर डालना था आपको। कब शुरू किया गया ये सिर्फ बताने की जरूरत नहीं थी, क्या था ये बताना था बस यहाँ पर। तो तकनीकी शिक्षकों को क्या देना था, प्रशिक्षण देने के लिए क्या किया गया था, इसको शुरू किया गया था, ठीक है ना। या तकनीकी नहीं भी लिखोगे तो शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए शुरू किया गया एक ऑनलाइन पोर्टल है ये, ठीक है, जो को शुरू कौन किया था, केंद्र सरकार ने इसको क्या किया था, स्टार्ट किया था। किसके लिए, शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए, शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए क्या शुरू किया गया था, दीक्षा पोर्टल को शुरू किया गया था। क्लियर? चलो नेक्स्ट, राष्ट्रीय शिक्षुता प्रशिक्षण योजना क्या है। अब देखो यहां पर थोड़ा सा कुछ क्या होंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये लिखा हुआ है शिक्षुता, ठीक, तो शिक्षुता मतलब कोई शिक्षक शिक्षक के बारे में नहीं बोला था ये, ये जो था ये था तकनीकी शिक्षा के छात्रों से संबंधित, जो तकनीकी शिक्षा के छात्र जो बेरोजगार हो जाते हैं ना, ठीक, उनके लिए इसको क्या किया गया था, शुरू किया गया था। जो तकनीकी शिक्षा के बेरोजगार युवाएं हैं, युवा लोग हैं, उनको प्रशिक्षण दे करके क्या बनाना था, उनको रोजगार उपलब्ध कराने के लिए इसको शुरू किया गया था, जिसका नाम था राष्ट्रीय शिक्षुता प्रशिक्षण योजना। मेन याद रखो किसके लिए था ये, तकनीकी शिक्षा के बेरोजगार युवाओं के लिए था ये, जो तकनीकी फील्ड के बेरोजगार युवा होते हैं इनके लिए ये योजना शुरू किया गया था, ठीक है। और ये इसी में इनको प्रशिक्षण प्रदान करके और इन्हें क्या वो उपलब्ध कराते, रोजगार को उपलब्ध कराना था। क्लियर सा बात। नेक्स्ट, श्रम बल भागीदारी से आप क्या समझते हैं? तो श्रम बल सिंपल सा बात है कि किसी भी देश में कोई भी व्यक्ति अगर काम कर रहा है तो उसको नहीं, वो क्या कर रहा है, मेहनत कर रहा है। मेहनत करने के बाद वो क्या करेगा, पैसा इनकम करेगा। मगर मेहनत करने के लिए वो जो अपनी पूरी एनर्जी, अपनी पूरी ऊर्जा लगाएगा और उस मेहनत से, उस ईमानदारी के साथ जब वो काम करेगा तो उस काम में उसने क्या किया, अपनी भागीदारी की। तो श्रम बल भागीदारी किसी काम को करने के लिए मानव द्वारा दिया गया एक योगदान है, जिसके तहत वो क्या कर रहा है, अपने कामों को सही समय पर या अपने काम को पूर्ण करता है, ठीक। तो श्रम बल कहने का मतलब कि व्यक्ति के द्वारा किए गए कार्यों को करना, व्यक्ति के द्वारा किए गए कार्यों को करने से संबंधित था और यहीं पर उसके बारे में आपको मेंशन करना था, व्यक्ति के द्वारा किया गया कार्य, जिसका अर्थ होता है श्रम बल भागीदारी। <clears throat> क्लियर? मैं केवल कीवर्ड बता रहा हूं, बस सिर्फ कीवर्ड बता रहा हूं कि ये अगर आपने मेंशन किया है अपने आंसर में तो फिर आपका आंसर परफेक्ट है। बस उसी चीज को ध्यान में रखना है आपको। बाकी आपने पूरा क्या लिखा, कैसे लिखा, ये कोई जरूरत नहीं। केवल जो चीज पूछा है उसके कीवर्ड को मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ ताकि आप उस चीज को समझो कि हमें कैसे उस कीवर्ड को यूज करना था और कैसे हमने आंसर को मेंशन करना था। सिर्फ यही चीजों के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद India international skill centre network का क्या उद्देश्य है? तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया इंटरनेशनल स्किल सेंटर क्या है। क्लियर? तो कॉमन सेंस है, थोड़ा सा ध्यान दो कि अगर मैं इंटरनेशनल को हटा देता हूं तो इंडिया स्किल सेंटर होगा ये। तो इंडिया स्किल कहने का मतलब हो गया आपका कौशल विकास के लिए, कौशल डेवलप करने के लिए। अब मगर यहाँ पर यूज कर दिया है इंटरनेशनल, तो सिंपल सा बात है, लॉजिक अगर मान लो कोई इसको नहीं भी पढ़ा है या इसके बारे में जिसने नहीं भी सुना है, तो थोड़ा सा अगर अपना दिमाग यूज करता तो यहाँ पर क्या हो जाता, या थोड़ी चीज़ों को सोच के रखता ना, तो आराम से यहाँ पर उसके आंसर बन जाते। अब वो India international skill centre network बोल रहा है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौशल को निखारने का ये कार्य करती है, जिसके तहत इंटरनेशनल लेवल पर क्या उपलब्ध हो सके, रोजगार उपलब्ध हो सके और व्यक्तियों को, भारतीयों को, जो भारतीय बेरोजगार युवा हैं उन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या मिले, नौकरी मिले, उन्हें रोजगार उपलब्ध हो, अपना काम शुरू कर सके। इसके लिए ये इस नेटवर्क को बनाया गया था जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौशल विकास का काम करती है। किसके लिए? कौशल विकास का काम करती है। तो किस लेवल पर? इंटरनेशनल लेवल पर। इसीलिए इस नेटवर्क को क्या किया गया था, बनाया गया था। अगर इंटरनेशनल हटा दिया तो इंडियन स्किल सेंटर हो जाएगा कि भारत में कौशल विकास को निखार करके उन्हें रोजगार उपलब्ध कराना। अब इंटरनेशनल वर्ड यूज कर दिया तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या करना, उनके कौशल को डेवलप करना और उन, उनमें क्या नाम है, इंटरनेशनल या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोजगार उपलब्ध कराना। बस ये थोड़ा सा अगर मान लो कोई नहीं भी पढ़ा होगा तो भी उसका आंसर ये थोड़ा सा दिमाग लगा करके या थोड़े से विचार करके उसको मेंशन कर सकता है। क्लियर? ठीक है। तो इंटरनेशनल स्किल सेंटर नेटवर्क का काम है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौशल विकास को निखारना और उन्हें रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। बस यही था और इसी पर इसका उद्देश्य यही था कि क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौशल विकास करके रोजगार उपलब्ध कराना, रोजगार उपलब्ध कराना। बस ये इसका क्या हो जाता, आंसर हो जाता, सिंपल सा। क्लियर? चलिए देखो आगे, सुगम्य भारत अभियान के उद्देश्य, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एक दो बार पूछ चुका है, ठीक है, ओके, एक दो बार मतलब मेंस में नहीं पूछा है ये, इसको प्री लेवल पर भी और व्यापम में भी इसको पूछा जा चुका है। तो सुगम्य भारत अभियान क्या है ये बताना था। तो सबसे पहले याद रखो, अगर किसी ने इसके बारे में, इसके कीवर्ड में एक चीज यूज किया होगा, क्या, हैंडीकैप, विकलांग, तो उसका आंसर परफेक्ट होगा, क्योंकि सुगम्य भारत जो अभियान है इसका उद्देश्य यह था कि भारत में सरकारी भवनों पर, चाहे वो केंद्र का हो चाहे वो राज्य का हो, इनमें जो विकलांग लोग हैं उन्हें सुविधाएं, ताकि वो अच्छे वातावरण में और उन्हें काम करने में किसी प्रकार की कठिनाई ना हो, उन्हें सुलभ वातावरण और उनकी सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए इसको क्या किया गया था, चालू किया गया था। मतलब पूरी तरीके से जैसे सामान्य लोग व्यक्तियों के लिए जो सारी सुविधाएं होती हैं, जैसे कोई मान लो कोई सरकारी भवन है तो उसमें ऊपर चढ़ के सीढ़ी चढ़ के जाना है, अब कोई हैंडीकैप है तो बेचारा चढ़ने में असमर्थ है, तो उस सरकारी भवन में उस हैंडीकैप के लिए भी सीढ़ी चढ़ने के लिए या उसको अपने ऑफिस तक जाने के लिए सुविधा उपलब्ध हो, तो चाहे वो केंद्र का हो चाहे वो राज्य का हो। तो सुगम्य भारत अभियान के तहत जो विकलांग लोग हैं उन्हें सुविधाएं उपलब्ध कराने, कराना कहाँ, सरकारी भवनों में, ठीक है। इसके लिए क्या किया गया था, इसको शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य भी यही था कि सरकारी भवनों को सुलभ बनाना, सरकारी भवनों को विकलांग लोगों के लिए, या दिव्यांग लिख सकते हैं, विकलांग के लिए सुलभ बनाना, ताकि वह वहां पर किसी भी कठिनाई के, किसी भी परेशानी के आ जा सके और अपने कार्य को पूरा कर सके। ये है इसका मुख्य उद्देश्य और जिसने इसको ये मेंशन किया होगा उससे ये आंसर आराम से, मतलब बहुत ही अच्छा लिखा होगा ये, ठीक है, क्लियर। तो ये था आपका सुगम्य भारत अभियान और उसी के उद्देश्य को लिखना था, क्लियर। मेन यही था कि यहाँ पर सरकारी भवनों में क्या उपलब्ध कराना उनको, आ, उनको सुलभ बनाना उनके लिए। सुलभ मतलब सुलभ शौचालय नहीं, सुलभ मतलब उनके, उनके आने जाने के लिए, आ, मतलब क्या बोलेंगे एक तरीके से उनको कंफर्ट, कंफर्टेबल रखना, ताकि वो किसी भी प्रकार के कार्य को आसानी से कर सके, उनको कोई परेशानी ना हो, ठीक, ये था इसका मतलब, क्लियर। चलिए नेक्स्ट, अब आ जाओ खंड दो, उत्तर की शब्द सीमा साठ है और अंक है चालीस। अब इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन थे उसको देखते हैं अपन, ठीक। चलिए, बेरोजगारी कैसे मापी जाती है, यहां पर थोड़ा सा ये था कि आप क्या कर सकते थे कि एक फॉर्मूला यूज कर देते हैं यहाँ पर बेरोजगारी को मापने का फॉर्मूला। और बेरोजगारी के मामले का, आ, मापने का फॉर्मूला क्या था, तो बेरोजगारी को मापने का फॉर्मूला था बेरोजगार श्रमिक बटे कुल श्रम शक्ति इंटू हंड्रेड। ये फॉर्मूला मेंशन करके जो लिखना था लिख सकते थे, क्योंकि एक परफेक्ट कोई तरीका नहीं है बेरोजगारी को मापने का, क्योंकि बेरोजगारी मापना बहुत ही कठिन काम है जो एन एस एस ओ के द्वारा किया जाता है। तो मगर फिर भी हम अगर बेरोजगारी मापने के तरीकों को पूछा गया है तो हम अगर एक फॉर्मूला उसमें मेंशन कर देते हैं तो वहां पर हमारा आंसर के लिए एक प्लस पॉइंट और ज़्यादा अंक बन जाता है। बाकी फिर आप कुछ भी लिखो, कोई भी तरीका लिखो, चल जाएगा, मगर एक फॉर्मूले के द्वारा अगर आप वहां पर समझा देंगे कि हाँ बेरोजगारी को ऐसा मापा जाता है तो वो बहुत ही अच्छा रहता। क्या था उसका फॉर्मूला, बेरोजगार श्रमिक बटे कुल श्रम शक्ति इंटू हंड्रेड। अब उसको सॉल्व नहीं करना था, केवल एक बेरोजगारी मापने का एक फॉर्मूला है, इस प्रकार से उसको लिख देते। फिर उसके बाद आप कुछ भी लिखते, सामान्य बेरोजगारी मापन, विशेष बेरोजगारी मापन, इस टाइप के कई सारे तरीके आप लिख सकते थे, क्लियर। और मगर ये फॉर्मूला अगर यूज हो जाता आपके आंसर में तो बहुत ही अच्छा रहता ये, क्लियर है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आंसर अच्छा बन जाता आपका, ठीक। चलो नेक्स्ट, निपुण भारत मिशन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि निपुण भारत मिशन क्या है, ठीक है, क्लियर। तो पहले तो निपुण भारत का आपको पूरा नाम पता होना चाहिए, ओके। तो निपुण भारत मिशन के तहत क्या करना था तो उसको मैं बता रहा हूं, मगर फिर भी एक बार जान लो। निपुण भारत मिशन ये था कि यहाँ पर ये रखा गया था कि 2026-27 तक, 2026-27 तक जो कम से कम बच्चों को तीसरी कक्षा तक का शिक्षा प्रदान करना, जिसमें अंक गणित भी शामिल था। क्या शामिल था? अंक गणित। कि 2026 तक भारत में बच्चों को तीसरी कक्षा तक की सुविधा मतलब शिक्षा उपलब्ध कराना, जिसमें अंक गणित को भी क्या किया गया था, शामिल किया गया था। ये था। क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है कि निपुण भारत मिशन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। तो टिप्पणी क्या होती है, पहले तो ये पता होना चाहिए कि इसमें नकारात्मक बातें लिखना चाहिए कि इसमें सकारात्मक बातें लिखना चाहिए, कि इसको पूरा का पूरा ही डिटेल में लिखना चाहिए, ये पहले पता होना चाहिए, तब आप क्या लिख सकते हो, किसी भी आंसर की टिप्पणी लिख सकते हो, ठीक है। तो टिप्पणी मतलब होता है कि किसी भी <clears throat> question को या किसी भी विषय को या टॉपिक को लेकर के उसका संक्षेप में ही पूरा का पूरा चीजों को समझा देना, क्लियर। पूरा का पूरा उस छोटे से, जैसे मान लो 2-3 पेज का कोई विषय है, तो टॉपिक है, उसको छोटे से रूप में उस 2-3 पेज के विषयों को, दो तीन, दो तीन पेज के कंटेंट को छोटे से रूप में क्या कर देना, समझा देना, ये आपकी क्या हो जाती, टिप्पणी हो जाती। तो निपुण योजना को ही आपको 60 शब्दों में लिखना था। तो पहले तो उसका पूरा नाम लिख लो कि निपुण योजना का पूरा नाम क्या है, यहाँ पर ये भी लिख सकते थे, और उसके बाद ये क्यों आया इसको लिख सकते थे, ठीक, यहाँ पर बन जाता। तो निपुण योजना का पहले तो पूरा नाम क्या लिख सकते हो, निपुण योजना का पूरा नाम होता है national initiative for national initiative national initiative for proficiency proficiency in ठीक, national initiative for proficiency in proficiency in reading with reading with अंडरस्टैंडिंग, इतना लंबा चौड़ा तो इसका नाम है, अंडरस्टैंडिंग एंड न्यूमेरेसी, इतना लंबा चौड़ा तो इसका नाम ही है पहले तो, यही एक एक दो लाइन में आ जाएगा, ठीक, ओके। ये पहले इसका पूरा नाम लिख देते हैं आप, क्या, national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ये पूरा इसका नाम हो जाता। और इसके बाद इसके बारे में लिख देते कि 2026 तक बच्चों को कम से कम तीसरी कक्षा तक शिक्षित करना और साथ ही साथ अंक गणित में भी उन्हें शिक्षित करना, ठीक है। तो मेन इसका मकसद था अंक गणित के लिए, क्लियर। तो अंक गणित को भी मेंशन कर देते और इसका पूरा नाम लिख देते, बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना था आपको, क्योंकि नाम ही इसका याद करने में पहले तो <laughs> बहुत प्रॉब्लम है, क्लियर। इतना लंबा चौड़ा नाम है, एन आई, हिंदी में बोलने में अच्छा है, एन आई पी यू एन। अब इसको पूरा लिखो तो national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ये पूरा इसका नाम हो जाता। और क्यों था ये हो जाता आपका 2026 तक के लक्ष्य को भी इसमें मेंशन कर देते, तो यहाँ पर आपका ये पूरा का पूरा परफेक्ट आंसर बन जाता, बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं करना था आपको, क्लियर। चलिए देखते हैं, औपचारिक और अनौपचारिक रोजगार में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो पहले तो पता होना चाहिए कि फॉर्मल <coughs> और इनफॉर्मल किसको बोलते हैं, और उसके बाद फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट और इनफॉर्मल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, ठीक है। तो औपचारिक मतलब जो लिखित हो और अनौपचारिक मतलब जो मौखिक हो, ठीक है। अब यहाँ पर लिखित बेरोजगार कैसे बोलेंगे अपन, लिखित रोजगार तो नहीं बोल सकते और अलिखित रोजगार भी नहीं बोल सकते। तो फॉर्मल और इनफॉर्मल में अंतर स्पष्ट करना था, तो फॉर्मल मतलब हो जाता है संगठित क्षेत्र, फॉर्मल मतलब संगठित क्षेत्र और इनफॉर्मल रोजगार मतलब असंगठित क्षेत्र, ठीक। अब इन क्षेत्रों में रोजगार के अंतर को समझाना था, संगठित क्षेत्र मतलब क्या है और असंगठित क्षेत्र मतलब क्या है। तो संगठित क्षेत्र मतलब जो सरकारी क्षेत्र, ये सब चीजें आ जाती हैं, ठीक है। और असंगठित क्षेत्र मतलब जैसे छोटी नौकरी हो गई, छोटी दुकान हो गई, छोटी कंपनी हो गई, ये सब क्या हो जाते हैं, असंगठित क्षेत्र हो जाते हैं। तो अब इन दोनों में एक तरीके से ये बोल सकते हो आप कि सरकारी नौकरी और प्राइवेट नौकरी या प्राइवेट काम, ठीक, इसको लेकर के इनमें अंतर बताना था। अगर किसी को कुछ ज़्यादा ही समझ में नहीं आ रहा तो इसको सरल शब्दों में ये बोल सकते हैं अपन कि एक सरकारी क्षेत्र में काम करने के लिए, ठीक, और एक अपना खुद का काम करने के लिए प्राइवेट काम करने में क्या अंतर होगा ये बताना था, सिंपल सा लॉजिक।
अगर वो ज़्यादा डीप लग रहा है वर्ड तो उसको सरल शब्दों में ऐसे बोल सकते हैं। तो संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र में रोजगार के में क्या अंतर है, इसको यहाँ पर आपको मेंशन करना था। क्लियर? बस यहाँ से आपके आंसर परफेक्ट हो जाते हैं। क्लियर है? देखो कुछ शब्द ऐसे हैं ना जो समझ में नहीं आते, क्लियर? तो उसको सरल शब्दों में समझाना ही मेरा काम है। मेरा काम ये है कि मैं आपको ये बताऊं कि आपको किस प्रकार से सातवां पेपर जो है ना, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके एक तो परफेक्ट नोट्स नहीं है, मतलब एक परफेक्ट किताब अपन ये नहीं बोल सकते कि हाँ इस किताब को पूरा पढ़ लूँगा या पढ़ लूँगी तो मेरे से सातवां पेपर तैयार हो जाएगा। जैसे बाकी सब सब्जेक्ट के लिए आप बोल सकते हो, मगर सातवां पेपर ऐसा है कि आपको ये परफेक्ट बुक नहीं यूज़ कर सकते। क्लियर? क्योंकि उसके तीन पार्ट में अलग अलग चीज़ें, अलग अलग टॉपिक ही हैं। ओके, तो इसी कारण मेरा ये काम है कि मैं आपको उस सातवें पेपर से रिलेटेड जो भी आपको समस्याएं हो रही हैं, जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है, या जिस तरीके से आप उसमें अगर उसको तैयार नहीं कर पा रहे हो, तो मैं उस समस्याओं को आपका समाधान करूं। मेरा ये काम है और मैं आपको यही चीज़ें करने आया हूँ, यही चीज़ें बताने आया हूँ। और इसलिए थोड़ा सा मुझसे लेट ज़रूर हुआ है कि मैं आपको पार्ट थर्ड के एनालाइज बहुत देरी में कर रहा हूँ, ठीक है, मगर फिर भी ये चीज़ें बाद में ज़रूर काम आएंगी, ठीक। अभी तो फिलहाल पेपर हो चुका है, मगर बाद में ये चीज़ें आपको ज़रूर काम आएंगी। आप जब आ, क्या दोगे, पीएससी प्री मेंस का एग्ज़ाम देंगे, ठीक। जो नहीं दिया इस बार मेंस, उसके लिए ही एक चीज़ें बहुत ही कम, बहुत ही प्रॉफिटेबल करेगी, क्लियर। और जो दे दिया है उसके लिए भी ये लाभदायक है, ठीक है। तो ये बात की फ्यूचर के लिए ही है कि आप इस चीज़ को सीखो और सातवें पेपर को लेकर के आप जो भी गलतियां कर रहे हैं या जो भी आप तैयारी नहीं कर पा रहे हैं उसको अच्छे से तैयार कर सको, ठीक है। ओके, चलिए, तो समझ में आ गया संगठित क्षेत्र और असंगठित क्षेत्र के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपका एकेडमिक क्रेडिट बैंक क्या है, इसके ला इसके क्या लाभ हैं। तो पहले तो ये होना ये पता होना चाहिए कि एकेडमिक क्रेडिट बैंक क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद उसके प्रॉफिट लिखना है आपको। तो ये एक ऐसी योजना, जैसे बैंक है ना, बैंक क्या होता है कि हम अपना जा करके खाता, मतलब खाता खोलते हैं, लेन देन करते हैं, मगर ये शिक्षा से संबंधित बैंक है, एजुकेशन से रिलेटेड बैंक है। यहाँ पर जैसे होता है ना बैंक कि अब बैंक गए, आज मैंने मान लो बैंक में एक हज़ार जमा किया, कल मेरा मूड है मैं पाँच सौ निकाल दूँ, तो मेरा मूड मैं निकाल भी सकता हूँ और मेरा मन कि मैं नहीं भी निकाल सकता हूँ। वैसी ही एजुकेशन को लेकर के इसको शुरू किया गया था। ये एक ऐसा क्रेडिट बैंक है जिसके माध्यम से कोई भी अब स्टूडेंट एक साथ दो दो विषयों की तैयारी कर सकता है, पहली बात। दूसरी बात, अपनी पसंद से अपनी मनचाहा कॉलेज यूनिवर्सिटी में दाखिला ले सकता है। और अगर मान लो उसको वहाँ वो पसंद ना आए तो एक साल तक वो पढ़ा और अचानक से उसको मूड लगा, अरे यहाँ का कैंटीन अच्छा नहीं है, चेंज कर दूं, तो अपने पसंद से कॉलेज या यूनिवर्सिटी को क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है, जब चाहे तब।
और ये ये है कि अगर आप एक साल तक पढ़ाई कर रहे हो, मतलब आपका तीन साल का कोर्स है, आप एक साल गए, दो साल गए, तीसरे साल आप नहीं पढ़ पा रहे हो, तो यहाँ पर आप बीच में भी अगर ड्रॉप करोगे ना तो भी आपको डिप्लोमा की डिग्री मिलेगी। मतलब आपकी पढ़ाई अगर बीच में किसी कारणवश आप नहीं कर पा रहे हैं तो भी यहाँ पर आपको कोई नुकसान नहीं है एजुकेशन में। तो एक तरीके से जैसे बैंक हमें बहुत सारे प्रॉफिट देता है, वैसे ही ये बैंक शुरू किया गया एजुकेशन को लेकर के, जिसके तहत हमें बहुत सारी क्या मिली है, लाभ मिली है विद्यार्थियों को, कि अपनी पसंदीदा विषय को चुनने की छूट मिली, अपने पसंदीदा कॉलेज में एडमिशन लेने की छूट मिली, जब मन चाहा एक साथ दो दो विषयों के साथ पढ़ाई करने की छूट मिली। तो इतनी सारी सुविधाएं ये क्या कर रहे हैं, हमें प्रोवाइड करा रहा है। और मन चाहा जब मन करे, मूड नहीं है इस कॉलेज में पढ़ने का, कैंटीन अच्छा नहीं है, क्लासरूम अच्छा नहीं लगा, गए छोड़ दिए, कहीं और चल दिए। मतलब अपने पसंद के कॉलेज को चुनने का, विषयों को चुनने का, एक साथ दो दो विषयों पर क्या करने का, आपको <clears throat> एक साथ दो दो विषयों में ग्रेजुएशन करने का, इन सारी सुविधाओं को देने के लिए क्या किया गया था, इसको शुरू किया गया था। प्लस पॉइंट इसमें ये है कि अगर मान लीजिए आपने एक साल का कोर्स किया, ठीक है, तो आपको क्या दे दिया जाएगा, आपको सर्टिफिकेट देगा। दो साल का अगर आपने कोर्स किया, ठीक है, तो आपको डिप्लोमा की डिग्री मिल जाएगी। तीन साल अगर आपने पूरा का पूरा पढ़ाई किया तो आपको स्पेशलाइजेशन का क्या मिल जाएगा, सर्टिफिकेट मिल जाएगा कि आप उस विषय में क्या हो गए, विशेषज्ञ हो गए। तो ये सुविधाएं दी गई हैं किसमें, इस बैंक के द्वारा। क्लियर? तो ये ये था और इसके लाभ इतने सारे मैंने आपको बता दिए। बस, तो तीन लाइन में क्या, दो लाइन में आप क्या था ये लिख देते और बाकी चार लाइन में इसके लाभ लिख देते, बस हो जाता है यहाँ पर आंसर आपका किसका, एकेडमिक क्रेडिट बैंक का। ठीक है, क्लियर? देखो सरल शब्दों में बता रहा हूँ और इसी कारण ना सब चीजों को ध्यान से सुनो और उसको क्या करो, पढ़ते चलो, ताकि आपको क्या हो, किसी प्रकार का आंसर लिखने में कोई भी तकलीफ ना आ जाए। ठीक है, क्लियर? तो ये क्या था कि अपने पसंद के विषय चुनना, कॉलेज चुनना, एक साथ दो विषयों की पढ़ाई, ठीक, किसी कारणवश कॉलेज अगर छूटा है तो भी आपको एक साल के लिए सर्टिफिकेट, दो साल कोर्स किए हो तो आपको डिप्लोमा, और तीन साल अगर किए हो तो आपको स्पेशलाइजेशन या विशेषज्ञ की सर्टिफिकेट दिया जाएगा। बस इतना इसमें क्या करना था, आपको मेंशन कर देना था। ये आपका क्या हो जाता, पूरा आंसर बन जाता। क्लियर? चलो नेक्स्ट देखते हैं अपन। वर्तमान में भारतीय पुरुषों तथा महिलाओं में शिक्षा के स्तर के संदर्भ में क्या भिन्नता है। अब ये तो ऐसा है कि <clears throat> शायद इसका तो कोई मतलब एक तरीके से किसी बुक में इसके बारे में डिटेल में तो नहीं दिया होगा, ये तो अपनी खुद की सोच ही हो गई, यहाँ पर विचार हो गए कि वर्तमान में भारतीय महिला और पुरुष के शिक्षा में क्या विभिन्नताएं हैं। ये कोई बताने वाली चीज़ तो है नहीं, ये तो साफ नज़र आती है कि भारत जैसे विकासशील देश में या भारत में जहाँ पर क्या बोलते हैं माताओं को पूजा जाता है, जो कि हमारे देश भी, हमारे देश का नाम भी भारत माता ही है, उस देश में महिलाओं की शिक्षा का स्तर और पुरुषों की शिक्षा का स्तर कितना डिफरेंट है ये साफ नज़र आता है। और खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में तो पूरी तरीके से स्पष्ट दिखाई देता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में तो लगभग पैंसठ या सत्तर परसेंट जो महिलाएं हैं वो तो दसवीं तक भी नहीं पढ़ाई की हैं। भारत में आज भी बड़े-बड़े उच्च पदों पर केवल एक परसेंट महिला जो है वो बैठी हुई हैं। क्लियर? क्यों? क्योंकि हमारे देश जो है वो एक पुरुष प्रधान देश है। हम मतलब हम पुरुष प्रधानता को ज़्यादा महत्व देते हैं, जबकि ये एक तरीके से किसी भी विकासशील या किसी भी देश के विकसित होने में बहुत बड़ी बाधा है कि जहाँ पर महिला मतलब जहाँ पर जेंडर गैप ज़्यादा हो, महिला और पुरुष को लेकर के जेंडर गैप जहाँ ज़्यादा है, हर क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, कार्य के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में महिलाएं पुरुषों से हर क्षेत्र में ही क्या हो जाती है यहाँ पर कमज़ोर। रीज़न सिर्फ ये था, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि महिलाएं कमज़ोर हैं, रीज़न सिर्फ ये है कि हम उन्हें वो सारे अधिकार नहीं दे रहे हैं। और पहली बात तो ये है कि हम होते कौन हैं उनको ये अधिकार देने वाले। पहली बात तो ये है कि हमारा कोई हक नहीं है कि हम महिलाओं को कोई अधिकार दें। उनका अधिकार उनको जन्म से है कि उन्हें वही सब अधिकार हैं जो एक लड़के के जन्म से उसको मिल जाता है। तो जितना अधिकार एक लड़के का है उतने अधिकार एक महिला का भी है। मगर फिर भी शिक्षा एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर आज भी ग्रामीण क्षेत्र के लोग ये सोचते हैं कि लड़की को पढ़ाएंगे, पढ़ा लिखा करके क्या करेंगे, यही सोचते हैं कि पढ़ लिख करके तो शादी तो करना है उसको। ये सोच गलत है ना। अभी हाल ही में आप एक एग्जांपल डाल सकते हो, यूपीएससी का जो रिजल्ट आया जिसमें एक लड़की का, दिव्या नाम की लड़की का 468 रैंक 468 रैंक आया है, मगर उस लड़की ने स्टडी कैसे की है? वो एक बहुत ही भले टॉपर से भी ज़्यादा उसका इंटरव्यू चल रहा है, उसका फेसबुक में वीडियो चल रहा है, हर जगह उसका वीडियो चल रहा है। रीज़न ये था कि उसका जो घर था एक ही कमरे में माता, भाई, एक बहन और खुद, मतलब उसके जो छत, जिस घर में वो रह रही थी उसके घर के नीचे वालों को भी नहीं मालूम था कि वो लड़की यूपीएससी की तैयारी कर रही है।
और एक गांव की लड़की, वो भी हरियाणा जैसे शहर के, हरियाणा जैसे राज्य के गांव की लड़की इस मुकाम तक पहुंच रही है, ठीक। तो यहाँ पर फिर भी, फिर भी रीजन ये है कि उस गांव में केवल वही एक शिक्षित, वही उस लेवल पर, और बाकी गांव की लड़कियां और बाकी वहां के उस गांव के लड़के, उनकी शिक्षा का स्तर ऊंचा और उनकी शिक्षा का स्तर नीचा। तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा एक तरीके से ये था कि आप यहाँ पर पूरा अपनी खुद की, एक तरीके से मैं ये बोल सकता हूँ कि पूरी भड़ास ही निकाल देते महिला और पुरुष शिक्षा को लेकर के। क्लियर कि क्या उनमें अंतर होता है या किस प्रकार से उनमें भिन्नता है, ठीक है, ओके। ये यहाँ पर परफेक्ट आंसर आपका बन जाता। समझ में आ रहा है? देखो मेरा ये मानना है कि जितना अधिकार एक पुरुष को है, एक मेल को है, उतना ही सेम महिला को भी होना चाहिए, वुमेन को होना चाहिए। रीजन ये है क्योंकि एक कहावत है, ऐसा बोला जाता है कि एक देश, एक राज्य, एक परिवार, एक समाज तब तक विकास नहीं कर सकता जब तक उस देश, उस राज्य, उस समाज और उस परिवार में महिला का विकास नहीं होता या उस महिला का सम्मान नहीं होता। वो महिला कोई भी हो, हमारी बहन हो, बेटी हो, बीबी हो या दोस्त हो, कोई भी हो, एनीथिंग, माँ हो, कोई भी हो, अगर जिस घर में, जिस समाज में, जिस राज्य में, जिस देश में महिला का सम्मान नहीं है, उन्हें अधिकार नहीं है, तो वो देश ना विकसित हो सकता है, ना वो समाज विकसित हो सकता है, ना वो परिवार कभी विकसित हो सकता है। ये फैक्ट है, ये वास्तविकता है, ठीक है, क्लियर। तो अब यहाँ पर आपको उनकी शिक्षा से संदर्भ में लिखना था, तो महिला और पुरुष के शिक्षा के में क्या भिन्नता है उसको आप क्या कर सकते हो, एक तरीके से अपनी खुद के विचारों को यहाँ पर प्रकट कर सकते थे। और यहाँ पर एक आपका बहुत ही सुंदर और मेरे ख्याल से ये सबसे बेस्ट आंसर हो जाता कि अगर आप अपने खुद के विचार को ही, आप आसपास के लोगों को देखकर ही आप यहाँ पर अपना खुद का आंसर मेंशन करते तो क्लियर, क्योंकि ये चीज़ कोई पढ़ाता नहीं आपको, याद रखिए। मैंने पहले ही बोला कि पार्ट थर्ड के जो क्वेश्चन आंसर है इसमें कई सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें आपके खुद के विचारों को इसमें आपको क्या करना था, लिखना था। क्लियर, ओके। चलिए देखते हैं आगे। अब आ जाओ खंड तीन से, जो उत्तर सीमा है सौ और अंक है आपका आठ। चलो देखते हैं इसमें क्या है। अब इसमें है आपका मिड डे मील से भारत में प्राथमिक शिक्षा को सुधारने में कैसे मदद मिली, विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण से उल्लेख कीजिए, मतलब विश्लेषण करते हुए क्या करो, उसका वर्णन करो। तो पहली बात तो है कि मिड डे मील कब शुरू हुआ, ये यहाँ पर नहीं लिखना था आपको, मगर याद रखो उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी शुरुआत हुई। अब ये मिड डे क्यों शुरू किया गया था, तो मिड डे शुरू किया गया था आपका प्राथमिक व उच्च प्राथमिक के छात्रों को मध्याह्न भोजन, मध्याह्न भोजन या इसको ये बोल सकते हैं उन्हें पोषक आहार प्रदान करने के लिए इसको शुरू किया गया था। कि अब ये जब शुरू हुआ तो उससे क्या सुधार मिला, मतलब उससे उसमें क्या मदद मिली, ठीक है ना। ओके, प्राथमिक शिक्षा में क्या मदद मिली, प्राथमिक शिक्षा का स्तर बढ़ा है, घटा है, उसका लेवल हाई हुआ है, या वो प्राथमिक शिक्षा जो पहले था वैसी के वैसे ही है। तो उसका इफेक्ट किसके कारण, मिड डे मील के कारण क्या पड़ा, आपको ये बताना था किसमें, प्राथमिक शिक्षा में, ठीक है, क्योंकि ये प्राथमिक शिक्षा के लिए ही शुरू किया गया था। छोटे छोटे बच्चों को क्या देना, पोषक आहार प्रदान करना ग्रामीण क्षेत्रों में खासकर, क्लियर। तो यहाँ पर आप ये लिख सकते हो मध्याह्न भोजन शुरू करने, क्योंकि कई ग्रामीण क्षेत्रों में बच्चे दूर दूर से आना जाना करते हैं, गांव से बाहर स्कूल होता है तो आने जाने में बच्चों का समय वेस्ट होता है, प्लस उन्हें उच्च पोषक आहार नहीं मिल पाता ग्रामीण क्षेत्रों में, ठीक है। तो यहाँ पर सरकार के द्वारा उन्हें पोषक आहार प्रदान किया जा रहा ताकि बच्चों का क्या हो, स्कूल शिक्षा या शिक्षा के प्रति आकर्षण बढ़े, स्कूली शिक्षा का स्तर ऊंचा हो, बच्चे शिक्षित हो, ठीक है। तो यहाँ पर धीरे धीरे क्या हो गया है, क्या क्या चीजें, इन सब चीजों में इजाफा हुआ है और प्राथमिक शिक्षा का स्तर क्या हुआ है, उच्च स्तर पर पहुंचा है। तो ये सारी चीजों को यहाँ पर क्या कर देना था, मेंशन कर देना था। मेन भोजन के द्वारा बच्चों का पेट भरा रहेगा, पोषक आहार मिलेगा, अच्छा बोलते हैं ना, अच्छा खाओ, अच्छा सोचो, अच्छा खेलो, अच्छा पढ़ो, तो अच्छा खाना खाएंगे तो अच्छी पढ़ाई होगी उनकी, उनके विचार अच्छे होंगे। तो इससे क्या होगा, बच्चों में शिक्षा का, शिक्षा के प्रति जागरूकता आई है, ठीक, प्राथमिक स्तर की शिक्षा के लिए जागरूकता आई है। ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो शिक्षा को लेकर के जो भी उनके पुराने विचार थे उन सब में को समाप्त किया गया और बच्चों को स्कूल भेजा गया, कम से कम खाने के बहाने ही तो आए। मेन तो यही था ना कि खाने के बहाने उन्हें शिक्षा प्रदान करना। तो खाने के बहाने जो शिक्षा प्रदान किया गया है, इसमें शिक्षा में क्या सुधार आया है, इन सारी बातों को आपको यहाँ पर मेंशन करना था। बस इतनी चीजों को बता, कब शुरू हुआ मिड डे मील, ये सब चीज नहीं बताना था, सिर्फ क्या इफेक्ट पड़ा है प्राइमरी एजुकेशन पर, इसको इसी यहाँ पर मेंशन करना था, बस। क्लियर हो गया आपका एक आंसर। चलिए देखते हैं, भारतीय जनसंख्या में कौशल स्तर को बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा क्या-क्या लिए गए हैं कदम, मतलब क्या-क्या कदम लिए गए हैं, ठीक है। तो कौशल विकास को उच्च करने के लिए भारत सरकार ने स्किल को डेवलप करने के लिए जो जो भी योजनाएं शुरू की गई हैं उन सारी को इसमें क्या कर देना था, आपको मेंशन करना था। कुछ जैसे स्किल इंडिया कार्यक्रम, प्रधानमंत्री कौशल विकास कार्यक्रम, इन सारी कार्यक्रमों को, इन सारी योजनाओं को यहाँ पर क्या कर देना था, यहाँ पर मेंशन कर देना था, ठीक है। और यहीं से ही आपका क्या बन जाता, आंसर हो जाता कि जितनी भी योजनाएं हैं कौशल विकास से रिलेटेड, सिर्फ स्किल को डेवलप करने के लिए ही, सिर्फ इन्हीं सब सारी योजनाओं को इसमें आपको मेंशन करना था। ये हो जाता आपका आंसर, परफेक्ट आंसर बन जाता सिर्फ योजनाओं को मेंशन करने से ही।
खाली भले एक लाइन में आप योजना लिखते और एक लाइन में उसका महत्व लिख दे, मतलब उसका उद्देश्य लिख देते, बस। पूरा डेट वेट लिखने की कोई जरूरत नहीं थी। जितनी भी योजनाएं याद किए थे कौशल विकास से रिलेटेड उन सारों को लिखते और उसका मेन रीजन लिख देते एक लाइन में ही, बस हो जाता आपका आंसर बन जाता ये। क्लियर। चलो नेक्स्ट, शिक्षा मंत्रालय के प्रमुख कार्यों की विवेचना कीजिए। तो अब शिक्षा मंत्रालय क्या काम करता है, ठीक, अभी आपको कौन है शिक्षा मंत्री पता होना चाहिए, भले यहाँ पर शिक्षा मंत्री का नाम नहीं लिखना था मगर फिर भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर यह बताना था कि शिक्षा मंत्रालय का काम, देखो अब सामान्य सी बात है, शिक्षा मंत्रालय का काम है क्या, शिक्षा का स्तर जन जन पहुंचाना, शिक्षा को, शिक्षा के उच्च स्तर को ऊंचा लेना, ठीक है ना, लोगों को शिक्षित करना, ये सब काम। मगर दो मेन काम शिक्षा किसका, मंत्रालय का, ये दो चीजें अगर आपने मेंशन की है तो परफेक्ट आंसर है। पहला क्या आपका कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करना, ठीक, और दूसरा मध्याह्न भोजन कार्यक्रम की निगरानी करना, ठीक। मेन है राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाना और उसे लागू करना, मध्याह्न भोजन कार्यक्रम की निगरानी। ये दो अगर आपने अपने इस आंसर में मेंशन किया है, बाकी आप कुछ भी लिखो, कुछ भी लिखो शिक्षा से रिलेटेड चल जाएगा, मगर दो मेन चीजें आपने मेंशन किया है तो आपका आंसर यहाँ पर राइट रहेगा, क्योंकि मुख्य रूप से इसके दो ही ये मेन काम है, बाकी सब तो काम करेगा ही, शिक्षा से रिलेटेड जितना भी काम होगा उसको तो करेगा ही, ठीक है। बाकी ये दो काम इंपॉर्टेंट, एक राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाना लागू करना और मध्याह्न भोजन की निगरानी करना, या सही सही, सही समय से या सही तरीके से चल रहा है कि नहीं उसको देखना, ये दो काम था किसका, <clears throat> शिक्षा मंत्रालय का। बस इतना याद रखिए। देखो शुरू से ही बोल रहा हूँ कि मैं केवल आपको कीवर्ड बता रहा हूँ, मैं पूरे आंसर नहीं लिख रहा कि आपने अगर ये कीवर्ड अपने आंसर में मेंशन किया है तब तो फिर परफेक्ट चीजें हैं वो, तब वो परफेक्ट है। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट है आपका खंड पाँच, उत्तर शब्द सीमा 175, अंक है 15, ठीक है। अब इसमें क्या क्वेश्चन था आपका देखते हैं अपन। क्वेश्चन था कोविड वाला है, सिंपल सी बात है, कोविड में सबसे ज्यादा अगर लॉस हुआ है तो लॉस किसको हुआ है, शिक्षा को हुआ है और किसी को नहीं हुआ। मगर ये कि कोविड में शिक्षा को लॉस के साथ साथ प्रॉफिट भी बहुत हुआ है। क्यों प्रॉफिट हुआ है? क्योंकि सामान्यतः सबसे ज़्यादा अब क्या आ गया, ऑनलाइन शुरू हो गया, ऑनलाइन शिक्षा, आए बाएं जो चाहे जैसा चाहे जो व्यक्ति चाहे वो ऑनलाइन आजकल एजुकेशन प्रदान कर रहा है। घर बैठे ही बैठे ही आपको क्या मिल जा रही है, डिग्री, पूरे कॉलेज की डिग्री, जो कोविड में ग्रेजुएशन करना चाह रहा था पूरे कॉलेज की डिग्री उसको बिना पढ़े ही मिल गई।
एक तरीके से नुकसान है, मगर ये है कि शिक्षा के नए नए टेक्नोलॉजी का जन्म हुआ, ये सारी चीज़ें भी बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछा था आपको कि कोविड महामारी के दौरान यह सुनिश्चित करने के लिए कि शिक्षा का कोई नुकसान ना हो, भारत सरकार ने क्या क्या कदम उठाए, समीक्षा कीजिए। तो भारत सरकार के द्वारा जो जो कदम उठाए गए हैं, पहले तो याद रखो कि लास्ट में उसने क्या लिखा है, समीक्षा करो। समीक्षा करो मतलब पहले तो इस चीज का ध्यान रखो, क्वेश्चन तो ठीक है वो तो बन जाएगा आंसर, मगर इसमें करना क्या था, क्या समीक्षा करने के द्वारा हमें इसके नकारात्मक पॉइंट लिखने थे, क्या समीक्षा के द्वारा हमें इसके सकारात्मक पॉइंट लिखने थे, और क्या हमें शिक्षा समीक्षा के द्वारा हमें इसमें निष्कर्ष भी लिखना था। ये चीज़ें ध्यान में रखो। क्या ये तीनों करना था कि तीनों में से एक, एक करना था या तीनों में से दो करना था। तो याद रखो जब समीक्षा करने की बात आ जाएगी तो आप यहाँ पर निगेटिविटी नहीं डालेंगे, आप पॉजिटिविटी और लास्ट में निष्कर्ष को जरूर लिखेंगे, क्योंकि आप यहाँ पर उसका एनालाइज कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि हाँ उसने ये काम किया है और सही तरीके से किया है कि नहीं। और याद रखो हमेशा जो निष्कर्ष होता है, जो कंक्लूजन होता है लास्ट में, वो हमेशा पॉजिटिविटी में और आपके खुद के विचार से ही खत्म होना चाहिए। याद रखना, भले दो लाइन का लिखो या तीन लाइन का लिखो, मगर हमेशा पॉजिटिविटी में ही निष्कर्ष होना चाहिए और यहाँ पर आपकी अपनी सोच को मेंशन करना चाहिए, तो ही वो निष्कर्ष कहलाता है कि आप सारे चीज़ों को देखें और अंत में आप क्या सोचते हैं उसके बारे में, ये होता है निष्कर्ष। क्लियर? ठीक है। तो यहाँ पर कोविड के लिए सरकार के द्वारा जो जो काम किया गया उन सारी बातों को यहाँ पर लिखना था और पॉजिटिविटी पे कॉन्सेंट्रेट करना था, और दूसरा <clears throat> किस पर, उसके निष्कर्ष पर। बस यही हो जाता आपका आंसर हो जाता। क्लियर? तो सरकार ने ऑनलाइन एजुकेशन शुरू किया, फिर यहाँ पर छत्तीसगढ़ सरकार का भी मेंशन कर देते, मगर याद रखो, याद रखो थोड़ा सा यहाँ पर, थोड़ा सा यहाँ पर एक चीज़ है कि क्वेश्चन में क्या डाला है, भारत सरकार। ठीक, ध्यान देना, क्वेश्चन में उसने लिखा है इंडियन गवर्नमेंट, यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट या छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की बात नहीं की गई है। तो छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा कोविड के दौरान शिक्षा का नुकसान ना हो, इसके लिए क्या-क्या कार्यक्रम, क्या-क्या योजनाएं चलाई हैं, आप उसको यहाँ मेंशन नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पूछा भारत सरकार के लिए है, ना कि छत्तीसगढ़ सरकार का। इसको भी ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। छत्तीसगढ़ सरकार की योजनाओं को नहीं पूछा है उसने, इसने इंडियन गवर्नमेंट का पूछा है, तो छत्तीसगढ़ वाला एक भी मेंशन नहीं करना था यहाँ पर, आपको सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट की ही बातों को मेंशन करना था, ठीक है। क्लियर? चलो देखते हैं नेक्स्ट। और लास्ट में निष्कर्ष मैंने आपको बताया कि निष्कर्ष हमेशा कैसे होना चाहिए आपका, पॉजिटिव में होना चाहिए और आपके अपने विचार, बस इतना आपको मेंशन करना था, आपके आंसर बन जाते। क्लियर? चलिए देखते हैं। अब इसी में था आपका एक अथवा करके था, ठीक है। अब अथवा करके था तो कोविड वाला तो मेरे को ऐसा लग रहा था कि कोविड वाला ज़्यादा आसान था, ठीक है। मगर फिर भी अगर मान लो किसी ने कोविड वाला ना बना करके ये वाला क्वेश्चन बनाया तो इसमें आंसर कैसे लिखते। तो ये क्वेश्चन था आपका <clears throat> कि शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर शिक्षकों की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, इन कदमों की सार्थकता पर अपने विचार लिखिए। मतलब शिक्षा के लिए, मतलब ये पूरा का पूरा पेपर अगर अपन देखेंगे ना, ठीक, तो इस पूरे के पूरे पेपर में, इस भाग में आपके केवल विचारों को ही यहाँ पर पूछा है। एक दो क्वेश्चन बस है, उसको छोड़ दो, दीक्षा विक्षा वाला, निपुण वाला एक दो क्वेश्चन को ही छोड़ दो तो वो केवल रटा रटाए वाला होगा। बाकी सब तो आपको पूरा का पूरा खुद ही सोच करके समझ करके यहाँ पर आंसर लिखना था, मतलब खुद के विचारों को यहाँ पर लिखना था। और इसको आप, इसलिए तो मैं बोला कि सातवां पेपर का जो बुक है ना, वो एक कोई परफेक्ट बुक नहीं है। यहाँ पर आप एक किसी बुक को परफेक्ट मान करके नहीं पढ़ सकते, क्लियर। इसलिए सेवेंथ पेपर को तैयार करने का सबसे सटीक तरीका है कि आप न्यूज़पेपर से कंटिन्यू जुड़े रखिए। न्यूज़पेपर का जो एडिटोरियल पेज है वो सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका इसको लेकर के, क्योंकि वहाँ पर संपादकीय रहता है, एडिटोरियल रहता है और वो सारी चीज़ें वहाँ पर मेंशन होती है। तो वो एक बहुत ही अच्छा तरीका है कि जिससे आप सातवां पेपर को क्या कर सकते हो, तैयार कर सकते हो, क्लियर। और नेट तो है ही, मगर न्यूज़पेपर को ज़्यादा फॉलो करो और उसको पूरा कंटिन्यू रखो अपने साथ, तो आपके बहुत सारी आंसर क्या हो जाएंगे, सेवन्थ पेपर के बन जाते हैं, क्लियर। क्योंकि विश्व की घटनाएं, विश्व से संबंधित कुछ भी महत्वपूर्ण चीज़ों को उसमें ला करके मेंशन करता है वो एडिटोरियल पेज में, तो वो तैयार करने का सातवां पेपर का सबसे सॉलिड तरीका है, तो उसको आप कंटिन्यू रखो अपने साथ, ठीक है, क्लियर। चलिए देखते हैं कि शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर शिक्षकों की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं, इन कदमों की सार्थकता पर अपने विचार लिखना है। तो सरकार के द्वारा शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर शिक्षकों की गुणवत्ता, मतलब टीचरों के लिए, किसके लिए, टीचर के लिए कि उनमें डेवलपमेंट हो, उनमें क्वालिटी डेवलपमेंट हो, उनमें क्वालिटी आए पढ़ाने का, इसके लिए सरकार क्या-क्या कदम उठा रही है और वो कदम जो उठाए गए हैं वो कितने इफेक्ट किए हैं, ठीक, ओके। तो उन कदमों के नाम नहीं लिख रहे थे आपको कि सरकार ने क्या-क्या काम किया है, वो काम कितना सफल हुआ है और उससे कितना शिक्षक या टीचर में क्वालिटी डेवलप हुआ है, उसको पूरा रिसर्च करके अपने विचारों को उसमें मेंशन करना था। क्वेश्चन को समझो, सरकार के द्वारा जो भी कार्यक्रम है, जो भी योजना चलाया गया है टीचरों के लिए, उसको मेंशन नहीं करना था, पहली बात। दूसरी बात, जो भी सरकार ने योजना चलाई है, जो भी कार्यक्रम चलाई है, उसको पहले अच्छे से देखना था, मतलब उसको समझना था और उससे क्या प्रॉफिट हुआ है एजुकेशन, मतलब टीचरों में क्या क्वालिटी मेंशन हुई है, क्या टीचरों की शिक्षा में सुधार आया है, उनके पढ़ाने के तरीके में, उनके किसी भी चीज़ को समझाने के तरीके में, और वो सच में है कि नहीं।
ठीक, वो इफेक्ट किया है कि नहीं, तो उसके इफेक्ट को यहाँ पर मेंशन करना था, सिंपल सा, बस, और कुछ नहीं करना था आपको, ठीक है, क्लियर। तो सरकार के द्वारा उठाए गए कदमों की को वर्णन नहीं करना, केवल और केवल उनके द्वारा जो कदम उठाए गए हैं, जो काम किए गए हैं, वो कितना इफेक्ट किए हैं, उसको यहाँ पर अपने विचारों के साथ मेंशन करना था, ठीक है। मतलब अपनी सोच को आपको क्या करना था, इसमें रखना था यहीं पर भी, बस इतने में आपका ये आंसर परफेक्ट हो जाता, क्लियर, ठीक है। देखो फिर से बोल रहा हूँ, न्यूज़पेपर कंटिन्यू फॉलो करो अगर आप, क्योंकि मुझे मालूम है क्योंकि थर्ड पेपर के क्वेश्चन में अपने खुद के विचार को कैसे लिखे ये बहुत कठिन काम है, और इसलिए मैंने बोला कि आपको पेपर को कंटिन्यू फॉलो करना पड़ेगा। आपको अगर सेवेंथ पेपर तैयार करना है तो आपको पेपर को फॉलो करना ही पड़ेगा, खासकर पार्ट थर्ड के अगर आंसर आपको बनाने हैं तो आपको एडिटोरियल पेज को कंटिन्यू रखना ही पड़ेगा, क्लियर। और यहीं पर ही आपके आंसर परफेक्ट बनेंगे, ठीक है। तो part one, part two and part three के एनालाइज हो गया, ठीक है। आप इसको देखिए, अगर जिसका मिल रहा है अच्छा आ रहा है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, और अगर जिसने नहीं दिया है, ठीक है, तो उसके लिए <clears throat> ये प्लस पॉइंट है कि वो इस चीज़ों को सीख सके कि मुझे आंसर को कैसे लिखना चाहिए, और फ्यूचर में अगर मेंस वो लिख रहा है तो वहाँ पर किस तरीके से आंसर राइटिंग हो इसको वो जान सके, <clears throat> ठीक है। और यहाँ पर आपके तीनों पार्ट के एनालाइज खत्म। पार्ट थर्ड का एनालाइज थोड़ा सा लेट में हुआ है, <clears throat> ये आप सबको मालूम है, क्योंकि पार्ट वन पार्ट टू जल्दी चल दिया था, पार्ट थ्री थोड़ा स्वास्थ्य में गड़बड़ी के कारण नहीं हो पाया, क्लियर। मगर आज मैंने इसको क्लियर कर दिया है, आप इसको देखिए, सोचिए, और किसी प्रकार का अगर कोई आपको प्रॉब्लम होता है सेवेंथ पेपर को लेकर के मेंस के, तो मुझे कमेंट्स बॉक्स पर ज़रूर बताइए, ताकि मैं आपकी उस समस्याओं का समाधान कर सकूं। नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you so much and good bye.